हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको सिखाने वाला हूं कैसे आप wedding invitation video बना सकते हो kinemaster video editing app में। और अभी शादी का सीजन चल रहा है तो मैं सोचा एक ट्यूटोरियल इस टॉपिक के ऊपर बना देते हैं। एनीवेज वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो एडिटिंग स्टार्ट करने से पहले ही मैं आपको बता देना चाहता हूँ, wedding invitation video बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आप आराम से इसे बना पाओगे। मैं आपको हर एक स्टेप बता दूंगा, ठीक है। सिर्फ आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, बिल्कुल टेंशन फ्री होके देखिए, आपको हर एक चीज़ पता चल जाएगा। एंड जैसा कि हम वीडियो को kinemaster में एडिट करने वाले हैं तो सबसे पहले आपको अपने kinemaster को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास एक kinemaster नहीं है then इसे आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपने kinemaster को ओपन कर लेना, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। Then आपको क्रिएट न्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्सटीन इस टू नाइन ये जो रेशियो है इसे आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद क्रिएट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। Then image assets का आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से आप कोई भी इमेज को सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैं ब्लैक को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको कट कर देना है, ठीक है। Then उसके बाद इस इमेज का ड्यूरेशन आपको इंक्रीज़ करना है, सो आप यहाँ से इसे इंक्रीज़ कर देना। नाउ अब आपको यहाँ पे एक wedding invitation template ऐड करना होगा, मतलब कि wedding invitation video, ठीक है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से उसे गेन कर सकते हो, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में वो आपको वीडियो मिल जाएगा। नाउ उसे ऐड करने के लिए लेयर के ऊपर आप क्लिक करना, फिर मीडिया के ऊपर आप क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जस्ट उस टेम्पलेट को सेलेक्ट करना है। तो डाउनलोड वाले फोल्डर में चले जाना क्योंकि आपने उसे डाउनलोड किया है। उसके बाद उसे आप सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट कर लोगे फिर कट कर देना है, तो ये ऐड हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। ये यहाँ पे ऐड हो गया। अब इसके ऊपर आपको सिंपली सा क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है एंड स्प्लिट स्क्रीन का आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करना। फिर ये जो फुल स्क्रीन है ना इसे आपको सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको बैक कर देना है, तो आपका जो ये टेम्पलेट है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। टेम्पलेट ऐड हो चुका है। अब उसके बाद आपको इसमें सारा डिटेल्स को फिल करना है, ठीक है। तो सारा डिटेल्स को फिल करना हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो सबसे पहले आप यहाँ बिल्कुल स्टार्टिंग में आना एंड थोड़ा सा आगे, मतलब कि जब ये एनिमेशन ख़त्म हो रहा है ये वाइट वाला, इसके यहाँ पे बिल्कुल इस प्लेस पे आप आ जाना एंड उसके बाद लेयर के ऊपर आपको क्लिक करना है, फिर टेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है, क्योंकि लिख के ही तो हम यहाँ पे सारे डिटेल्स को बताने वाले हैं, ठीक है। तो टेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक कर लेना एंड उसके बाद आप यहाँ पे फैमिली का जो नेम है वो लिख देना, जैसे कि गुप्ता फैमिली है या फिर जो भी है उस तरीके से लिख सकते हो, गुप्ता, शर्मा, सिंह, कुछ भी, ठीक है। Then last में आपको सिर्फ यहाँ पे सेलिब्रेट्स लिख देना है। उसके बाद आपको ओके करना है। एंड हाँ, एक चीज़ आप ध्यान रखना, जो भी फर्स्ट वर्ड होगा ना उसे आपको कैपिटल में लिखना है, सॉरी फर्स्ट लेटर जो भी होगा उसे आपको कैपिटल में लिखना है। लाइक जी को हमने कैपिटल में लिखा, एफ को कैपिटल, सी को, ठीक है। इसी तरीके से आप भी लिखना एंड डन कर देना। डन करने के बाद आपको यहाँ पे फॉन्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। फॉन्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक लैटिन जो कि हर एक kinemaster में होता है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे then आपको ग्रेट वाइब्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे आपको सेलेक्ट करना है, फिर डन कर देना है। मतलब कि ये वाला फॉन्ट आपको यूज़ करना है तो इसे आपको सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको इसका कलर को चेंज करना होगा, तो कलर चेंज करने के लिए आपको कलर का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। फिर यहाँ से आपको डार्क ब्राउन को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो इस वाले पॉइंट को थोड़ा सा आप यहाँ पे नीचे करना और इस वाले पॉइंट को पूरा नीचे ये साइड में कर देना। उसके बाद डन करोगे तो आप यहाँ देख पाओगे डार्क ब्राउन कलर आपको मिल जाएगा, ओके ना। उसके बाद थोड़ा सा आप आगे आ जाना एंड इसे जस्ट यहाँ पे अच्छे तरीके से आपको इसका साइज को इंक्रीज वगैरह करके एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। एडजस्ट हो जाने के बाद इसमें आपको एक शैडो ऐड करना होगा। तो शैडो ऐड करने के लिए आप यहाँ स्क्रॉल करना एंड स्क्रॉल करोगे तो शैडो का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। फिर इसे आपको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद इस कलर के ऊपर आप क्लिक करना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करोगे then opacity का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसका ओपेसिटी आपको 30 से 40 के बीच में रखना है। उसके बाद आपको डन कर देना है। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छा लगने लगेगा आपका फॉन्ट या फिर टेक्स्ट, ओके। ये हो चुका। अब इसका ड्यूरेशन आपको ना यहाँ तक रखना है, मैं दिखा देता हूँ। जब ये ग्रीन कलर आने लगता है ना, आप देख सकते हो यहाँ पे इतना दूर तक आपको रखना है। तो आप इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से इसका ड्यूरेशन को इंक्रीज़ कर देना है जब तक ये ग्रीन स्क्रीन आने ना लगे। आप देख पा रहे हो ये जो ग्रीन कलर है ना वो वाला, ठीक है। नाउ ये परफेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से इसका ड्यूरेशन आप मैनेज कर लेना। उसके बाद आपको इसमें एक एनिमेशन ऐड करना होगा, तो इन एनिमेशन के ऊपर आप क्लिक करके जस्ट फेड को सेलेक्ट कर लेना एंड बैक करके आउट एनिमेशन में जाके भी फेड को सेलेक्ट करना है, ठीक है। ड्यूरेशन आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, वन सेकेंड इनफ होता है, परफेक्ट है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ये चीज़ लिख सकते हो। ये हो चुका फर्स्ट चीज़ जो कि आपको लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे गुप्ता फैमिली सेलिब्रेट, बट क्या सेलिब्रेट कर रहा है, तो शादी होने वाला है, सो वेडिंग सेरेमनी हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो लिखने का सबसे बेस्ट तरीका ये होगा कि आपने जो यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है उसके ऊपर क्लिक कर लेना एंड इसी को आप डुप्लीकेट कर लेना, ठीक है। डुप्लीकेट करने के लिए थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके डुप्लीकेट के ऊपर क्लिक कर देना है, तो ये डुप्लीकेट हो जाएगा। अब इससे बेनिफिट ये होता है ना कि आपको फॉन्ट, कलर, शैडो वगैरह बार बार नहीं बनाना पड़ता है, डुप्लीकेट करने से ऑटोमेटिक बन जाता है। आपको सिर्फ यहाँ पे एडिट के ऊपर क्लिक करना होगा एंड उसके बाद इसे इरेज करके आप जस्ट यहाँ पे ये चीज़ लिख सकते हो कि वेडिंग सेरेमनी एंड हाँ, ये जब आप वेडिंग सेरेमनी लिखो ना तो इसे आप सभी वर्ड्स को कैपिटल में लिखो, मतलब कि सारे लेटर को कैपिटल में लिखना है। एंड लास्ट में आप ये भी लिख सकते हो कि wedding ceremony of her daughter या फिर his son. Like मैंने यहाँ पे लिखा wedding ceremony of her daughter, ठीक है। इसके बाद आपको डन कर देना है। डन करने के बाद आपको फॉन्ट चेंज करना होगा, तो फॉन्ट के ऊपर आप क्लिक करना एंड एंड्रॉयड के ऊपर आप क्लिक कर देना। अगेन एंड्रॉयड भी kinemaster में ऑलरेडी होता है, आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, रहता है। इसके ऊपर सिर्फ आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे स्क्रॉल करके आपको ये वाला सेलेक्ट करना है, नोटो सिर्फ बोल्ड, ठीक है। तो इसे आपको सेलेक्ट करके डन कर देना है। अब यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब इसका जो साइज़ है उसे आपको थोड़ा यहाँ पे डिक्रीज़ करना होगा एंड अच्छे तरीके से यहाँ पे एडजस्ट कर देना है, ठीक है। ये जो डिज़ाइन वगैरह है इनके ऊपर कोई भी टेक्स्ट ना आए, इसकी आपको कोशिश करना। एंड इन सब का साइज़ वगैरह थोड़ा सा आप अच्छे से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना ताकि देखने में अच्छा लगे, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट चीज़ है वो एडिट हो गया है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे नेम लिखना होगा किसका किसके साथ शादी हो रहा है। तो ये लिखने के लिए आप यहाँ पे स्टार्टिंग में फिर से थोड़ा सा स्पेस छोड़ देना, जैसे कि जहाँ से ये टेक्स्ट आ रहा है उसके थोड़ा सा आप आगे आ जाना, ठीक है। उसके बाद आप नेम लिखना यहाँ पे। तो यहाँ आ जाने के बाद फिर से नेम लिखने का सेम तरीका होगा। आप इन दोनों में से किसी एक के ऊपर क्लिक करके थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके डुप्लीकेट कर लो, ठीक है। डुप्लीकेट हो गया। अब स्टार्टिंग का पार्ट को इस तरीके से हटा दो, ठीक है। इस तरीके से आपको ट्रिम कर देना। अब इसी डुप्लीकेटेड को नीचे लेके आ जाना है, फिर एडिट के ऊपर आपको क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे इस सारे को इरेज करके नेम लिखना होगा। लाइक मैं यहाँ पे लड़के का नेम तनुजा लिख रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो जो भी नेम होगा। आप यहाँ पे पूरा नेम भी लिख सकते हो, लाइक तनुजा साव गुप्ता जो भी है वो आप यहाँ पे टाइटल लिख सकते हो। मैं सिर्फ यहाँ नेम लिख रहा हूँ, उसके बाद ओके कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये करने के बाद आपको फॉन्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड इस बार आपको यहाँ पे एक फॉन्ट ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो फॉन्ट ऐड करने के लिए जस्ट आपको इस वाले एस स्टोर के ऊपर क्लिक करना है। इसमें आपको काफ़ी सारे फॉन्ट देखने को मिल जाएंगे। आप सिंपली से यहाँ पे हैंड राइटिंग में आ जाना। हैंड राइटिंग में आप आओगे तो आप यहाँ लास्ट में स्क्रॉल करोगे तो आपको ये वाला फॉन्ट देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो, ठीक है। इसे इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है एंड इसे आपको इंस्टॉल करना है। मेरा पहले से इंस्टॉल्ड है तो कुछ भी मुझे करने की ज़रूरत नहीं है, बट आप जस्ट यहाँ पे इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करना, आपका भी इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे हैंड राइटिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना, फिर इस फॉन्ट को सेलेक्ट करके डन कर देना है, तो आपका ये ऐड हो जाएगा। ओके, ऐड होने के बाद आप इसे यहाँ पे रख सकते हो, साइज वगैरह थोड़ा इंक्रीज करना चाहो then आप कर लेना, ठीक है। अब आपको यहाँ पे लड़का का नेम लिखना है तो उसे भी लिखने के लिए सेम काम करना, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके डुप्लीकेट।
डुप्लीकेट करने के बाद उसे आप जस्ट ये साइड में लिख सकते हो, ठीक है। फिर एडिट के ऊपर आप जाना एंड उसके बाद नाम आप यहाँ पे चेंज कर देना, जैसे कि इस बार मैं विकास लिख देता हूँ। एंड अगर आप में से किसी का नेम तनुजा या फिर विकास है तो सॉरी मैं यहाँ पे इंटेंशनली किसी का नेम मेंशन नहीं कर रहा हूँ, मैं जस्ट रेंडमली यहाँ पे कोई भी नेम लिख रहा हूँ, ठीक है। अगर आप में से किसी का नेम विकास है या फिर तनुजा है then यार मुझे माफ़ कर देना आप थोड़ा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिंपली से सिर्फ विकास लिख रहा हूँ, आप विकास कुमार या फिर कुछ भी जो भी टाइटल होगा वो लिख के डन कर देना, ठीक है। डन करने के बाद इनके बीच में ना थोड़ा सा आप जगह छोड़ देना, क्योंकि वहाँ पे हमें वेट्स लिखना है, ठीक है। तो थोड़ा सा जगह कर देते हैं, मतलब ऊपर नीचे कर देंगे तो जगह बन जाएगा। अब उसके बाद ये जो वेडिंग लिखा हुआ है ना, इसी के ऊपर क्लिक करके थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना, डुप्लीकेट कर देना। डुप्लीकेट करने के बाद एडिट के ऊपर आपको जाना है, फिर यहाँ पे इसे इरेज करके जस्ट वेट से सिर्फ रखना है। तो इतना तो लिखा हुआ है, एस लिख देते हैं सिर्फ, then okay कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद इसी को पकड़ के यहाँ पे बीच में आपको एडजस्ट कर देना है। फिर थोड़ा ड्यूरेशन कम करना होगा जहाँ से ये तनुजा एंड विकास है। ओके, अब आप यहाँ पे देख पाओगे ये जो फर्स्ट वाला एनिमेशन है वो हमारा बन के रेडी हो चुका है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ये जो फर्स्ट एनिमेशन है उसे बना सकते हो। अब उसके बाद आपको यहाँ पे सारा इमेजेस वगैरह को ऐड करना होगा, मतलब कि लड़का का इमेज, लड़की का इमेज, फिर उसके बाद कब शादी है, कब हल्दी, कब मेहंदी, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो वो सभी डिटेल हम यहाँ पे फिल करते हैं और लिटरली बता रहा हूँ सारी चीज़ें आसान है। आपने जैसे कि देखा इन्हें क्या एडिट करना बहुत हार्ड था, नहीं, सिंपल सिर्फ टेक्स्ट ही तो ऐड कर रहे हैं हम, ठीक है। आसान है, बस थोड़ा सा टाइम लग रहा है, तो उतना तो हम टाइम दे ही सकते हैं। <laughs> ओके, अब जहाँ से जो ग्रीन कलर आ रहा है, लाइक यहाँ से आ रहा है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे आ जाना है एंड थ्री लेयर के ऊपर क्लिक करके मीडिया के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे लड़का का या फिर लड़के का किसी का भी एक इमेज सेलेक्ट कर सकते हो। मैं स्टार्टिंग में लड़के का इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि लेडीज़ आर फर्स्ट. ओके <laughs> ना उसके बाद इसके ऊपर आपको क्लिक करना, फिर इसका साइज को आप यहाँ से इंक्रीज़ करके जस्ट इसे ग्रीन कलर के पास लेके आ जाना एंड यहाँ थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके सेंड टू बैक के ऊपर क्लिक कर देना, तो ये पीछे चला जाएगा। पीछे चले जाने के बाद आपको अपने टेम्पलेट के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है एंड आपको एक क्रोमा की का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसे आपको इनेबल कर देना है। इनेबल आप कर दोगे तो ऑलमोस्ट ये जो ग्रीन कलर है वो हट जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो। अगर आपको थोड़ा बहुत एडजस्ट करने का मन कर रहा है तो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। लाइक इतना कर दे रहे हैं, परफेक्ट लग रहा है। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पे एडजस्टमेंट कर लेना। मैं इसे थोड़ा कर लेता हूँ अच्छे तरीके से, हो गया। देन इमेज को आपको अच्छे से यहाँ पे पूरा ग्रीन पार्ट में रखना है, ठीक है। तो इमेज ऐड हो गया। अब इस इमेज का ड्यूरेशन ना आपको जस्ट यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से रखना होगा जब तक कि सेकेंड ग्रीन कलर ना आने लगे। लाइक यहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको जस्ट रखना होगा। सो इसके ऊपर क्लिक करके इसको इंक्रीज़ कर देंगे, सिंपल सी चीज़ है, ठीक है, हो गया। अब जो भी आपने यहाँ पे रखा है, लड़का का अगर इमेज आपने रखा है तो आप यहाँ पे लड़का का नेम लिखना, अगर लड़की का रखा है तो लड़की का नेम लिखना होगा। सो इधर हमने लिखा है ना, तो इसी के ऊपर क्लिक करते हैं एंड थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके डुप्लीकेट कर लेते हैं। बार बार एक ही मेहनत क्यों करें हम, ठीक है। अब उसी को पकड़ के आगे लेके आ जाते हैं, ओके। ना उसके बाद इसको साइज एंड लोकेशन थोड़ा सा हमें चेंज करना होगा, जैसे कि यहाँ रखने पे ज़्यादा बेटर लग रहा है, सो यहाँ रख लेते हैं। और ड्यूरेशन जितना दूर तक इमेज है उतना दूर तक कर देना है, ओके। एंड सेम चीज़ आप यहाँ पे करना, ये जो वेट्स है इसके ऊपर क्लिक करके थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके डुप्लीकेट कर लेना, फिर इसी को पकड़ के आगे लेके आ जाना है, ओके। एंड मैं एक चीज़ आपको सजेस्ट करना चाहूँगा, ये जो तनुजा एंड वेट्स जो आप लाए हो इसके ऊपर क्लिक करके इनका ड्यूरेशन ना पूरा वीडियो के लास्ट तक कर दो, क्योंकि ये दो टेक्स्ट की हमें ज़रूरत पूरा वीडियो में है, ठीक है। तो इसलिए आपको इन दोनों को पूरा वीडियो के लास्ट तक रख देना है। अब उसके बाद ये जो इमेज है ये हमारा यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, आप देख सकते हो। टेक्स्ट मतलब कि नेम भी हमने लिख लिया। अब इस वेट्स को हमें चेंज करके ब्राइड लिखना होगा, या फिर आप दुल्हन भी लिख सकते हो, बट इंग्लिश में अगर हम बनाएं तो ज़्यादा सही लगेगा। तो एडिट के ऊपर आप जाके जस्ट यहाँ पे अगर आप हिंदी में सारी चीज़ें बनाना चाहते हो तो दुल्हन लिख सकते हो, लेकिन दुल्हन को इंग्लिश में ब्राइड बोला जाता है, तो मैं यहाँ पे ब्राइड ही लिख रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद ओके कर देना है। Then यहाँ पे आप इसको रख सकते हो थोड़ा साइज़ वगैरह को इंक्रीज़ करके, ठीक है। अब जहाँ तक ये इमेज है वहीं तक आपको ये टेक्स्ट को रखना है, पूरा नहीं रखना है। तो इनके ऊपर क्लिक करना, ट्रिम एंड स्प्लिट के ऊपर क्लिक करके स्प्लिट करना, ठीक है, कट नहीं करना, आपको स्प्लिट करना है। स्प्लिट के ऊपर क्लिक कर देना है दोनों में, तो ये यहाँ तक रह जाएंगे जैसे कि आप देख सकते हो। तो ये एनिमेशन बन गया। अब उसके बाद आप यहाँ पे लड़के को ऐड कर सकते हो, मीन्स लड़का का इमेज। तो लेयर के ऊपर क्लिक करके मैं आ, मीडिया के ऊपर क्लिक कर लेना, फिर आप यहाँ पे लड़के का इमेज सेलेक्ट कर सकते हो। एंड हाँ, जो भी इमेज मैं यूज़ कर रहा हूँ उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप वहाँ से गेन कर सकते हो, ठीक है। अगेन सेम काम है, हमें यहाँ पे ग्रीन स्क्रीन के अंदर इसे फिक्स करना होगा, तो फिक्स कर दिया हमने। उसके बाद नेम हमें चेंज करना होगा और इसका लोकेशन यहाँ ज़्यादा बेटर लग रहा है, सो यहाँ रख लेते हैं, ठीक है। साइज़ को भी थोड़ा इंक्रीज़ कर देते हैं और अब यहाँ पे हमें नेम चेंज करना होगा, तो एडिट के ऊपर जाके सिंपली से नेम को भी चेंज कर देते हैं, लाइक नेम विकास है तो विकास लिख देंगे। एंड उसके बाद ब्राइड को ग्रूम कर देंगे, क्योंकि दूल्हा को इंग्लिश में ग्रूम बोला जाता है, ठीक है। ओके, परफेक्ट है। अब उसके बाद जितना दूर तक ये इमेज है उतना ही दूर तक आपको टेक्स्ट भी रखना है, तो टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके ट्रिम एंड स्प्लिट के ऊपर जाके स्प्लिट कर देना है, ठीक है। दोनों ही टेक्स्ट को करना है तो दोनों को ये कर देते हैं यहाँ से, ओके। ये भी हो चुका।
अब उसके बाद हमें यहाँ पे इवेंट्स को बताना है कि कब कब होने वाला है। जैसे कि I think सबसे पहले हल्दी होता है, उसके बाद मेहंदी होता है, या फिर मुझे कंफर्म याद नहीं है, <laughs> पहले मेहंदी भी हो सकता है हल्दी भी हो सकता है, ये आ, मुझे पता नहीं है, आप देख के यहाँ पे रख लेना, ठीक है। तो जस्ट यही टेक्स्ट के ऊपर लेके यहाँ पे आप आ जाओ, जो भी पहले होता है वो आप यहाँ लिख देना, लाइक एडिट के ऊपर जाके अगर पहले हल्दी होता है तो हल्दी लिख देना, अगर पहले मेहंदी होता है तो मेहंदी सेरेमनी या फिर सिर्फ मेहंदी लिख सकते हो। उसके बाद डन कर देना है। Then ये जो ग्रूम है इसको आपको चेंज करके एड्रेस एंड टाइमिंग या फिर डेट आपको बता देना है, क्योंकि कहाँ पे हो रहा है हल्दी ये भी तो पता होना चाहिए ना, वरना जिनको आप इनविटेशन दे रहे हो वो कहाँ जाएंगे उनको यही पता नहीं, तो आएंगे कैसे। तो इसलिए आपको जस्ट यहाँ पे ग्रूम को एडिट करना होगा। एडिट के ऊपर जाके आप लोकेशन ऐड कर देना, जैसे कि मैं लिख देता हूँ एट कोलकाता, ठीक है। उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद इन दोनों को अच्छे से आप यहाँ पे एडजस्ट कर लेना एंड साइज़ को भी थोड़ा इंक्रीज वगैरह करके या डिक्रीज़ करके आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे आप हल्दी से रिलेटेड कुछ इमेज ऐड कर देना तो देखने में काफ़ी सही लगेगा। सो जहाँ से ये एनिमेशन स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे आके लेयर के ऊपर क्लिक करके मीडिया के ऊपर आपको जाना है, फिर यहाँ पे हल्दी से रिलेटेड कुछ इमेज को ऐड करना है। अगेन मैं बोल रहा हूँ ये सब इमेज का लिंक दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में, बस आप यहाँ पे ऐड करो, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके सेंड टू बैक एंड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हल्दी वाला भी हमने एनिमेशन बना लिया, ठीक है। अब जितना दूर तक ये एनिमेशन होगा उतना दूर तक आपको टेक्स्ट को रखना होगा और ये सबको भी, इमेज को भी, तो इतना दूर तक रख लेते हैं। अब ये जो आपने लास्ट में सॉरी शुरू में <laughs> शुरू में जो हमने ब्लैक कलर रखा था इसका ड्यूरेशन इंक्रीज़ कर देना है, ठीक है। इंक्रीज़ कर दे जब तक टेम्पलेट रहेगा, ओके। साथ ही में ये जो टेक्स्ट है इनका भी ड्यूरेशन इंक्रीज़ कर देना है, जैसे कि मैंने आपको बताया इनका भी हमें ज़रूरत पड़ेगा पूरा वीडियो में, तो इनका भी ड्यूरेशन बढ़ा देते हैं। नाउ इस हल्दी का साइज़ थोड़ा और इंक्रीज़ होना चाहिए, ठीक है। अब जितना दूर तक ये हल्दी की इमेज की हमें ज़रूरत है उतना दूर तक रखेंगे, लाइक इतना दूर तक ज़रूरत है तो थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं साइज़, ठीक है। और टेक्स्ट भी हमें यहीं तक चाहिए तो टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके ट्रिम कर लेंगे, ठीक है। मतलब सेम तरीका है यार, तरीका देख सकते हो बिल्कुल सेम है, ठीक है। जस्ट आपको यहाँ पे वर्ड्स को चेंज करना है एंड बनते जाएगा। हल्दी है, अब यहाँ पे मेहंदी होगा तो हल्दी को हटा के मेहंदी लिख देंगे, डेट डाल देंगे, उसमें इमेज डाल देंगे, ठीक है। सेम चीज़ है, मैं थोड़ा फटाफट कर लेता हूँ, ठीक है। लाइक मैंने यहाँ पे टेक्स्ट को लिख दिया, मेहंदी लिख दिया और डेट चेंज कर दिया, तेरह तारीख कर दिया, एक दिन बाद शायद होता है। उसके बाद इमेज ऐड करना है तो इमेज भी ऐड कर लेता हूँ, ओके। तो ये हल्दी और यहाँ पे ये जो मेहंदी है इसे भी मैंने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको भी कंप्लीट करते जाना है। एंड अब उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट सेरेमनी मतलब कि वेडिंग सेरेमनी जब होता है वो लिखना है, ठीक है। तो उसके लिए भी सेम तरीका होगा, मेहंदी के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे रख देना, फिर एडिट के ऊपर जाके इस बार आपको ना गेट मैरिज, मैरिज हाँ यही लिखा जाता है ना, हाँ गेट मैरिज आपको लिखना है, ठीक है।
उसके बाद आपको ओके कर देना है, ठीक है। ओके करने के बाद साइज़ थोड़ा छोटा करना पड़ेगा हमें, तो साइज़ को थोड़ा हम छोटा यहाँ पे कर लेते हैं एंड उसके बाद ऊपर में रख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे फिर से ये लोकेशन एंड डेट को रखेंगे एंड डेट चेंज होगा तो डेट को चेंज करके डन कर लेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे इमेज हमें ऐड करना होगा, वेडिंग से रिलेटेड कुछ इमेज। तो लेयर के ऊपर जाके जस्ट यहाँ पे मैं इस वाले इमेज को यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। सेम चीज़ है यार, ज़्यादा कुछ इसमें हार्ड है नहीं और सभी मटेरियल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आपको बनाने में कोई टेंशन नहीं होगी। तो आप देख सकते हो हमारा जो इन्विटेशन है वो बन चुका, एक्स्ट्रा पार्ट को यहाँ से ट्रिम कर देना है, ठीक है। मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे बन गया। ये हमारा स्टार्टिंग का पेज है, आप देख पा रहे हो, ठीक है। आ, एक चीज़ बचा हुआ है वो है म्यूजिक। म्यूजिक भी ऐड करने का तरीका बता देता हूँ। फिर उसके बाद स्टार्टिंग का पेज, उसके बाद डिटेल बताया जा रहा है कि कौन है क्या है, लाइक ये हमारी दुल्हन है, ये दूल्हा है, एंड उसके बाद कब हल्दी होने वाला है, कब क्या होने वाला है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है। तो काफ़ी इजी था ना बनाना, आई होप ईजी था यार, इजी था। बोलो, कमेंट करो, मुझे देखना है कि कितने लोगों ने ये चीज़ सीखा और किनको ईजी लगा है। आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताओ, ठीक है। तो ये बन चुका। अब म्यूज़िक ऐड करना काफ़ी ईजी, ऑडियो के ऊपर क्लिक करना है एंड उसके बाद फोल्डर के ऊपर जाके जस्ट यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर जाना है और उसके बाद आपको यहाँ से वेडिंग म्यूज़िक को सेलेक्ट करना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप इसे गेन कर लेना, ठीक है। एंड इसका स्टार्टिंग में थोड़ा सा वेस्ट पार्ट है तो उसे आप यहाँ से ट्रिम कर देना और अच्छे से रख देना, ठीक है। और ये जो वीडियो है इसे मैं कंटिन्यूसली ट्वेंटी मिनट से भी ज़्यादा देर तक बोल चुका हूँ, मेरे गले हो चुके हैं थोड़े से ख़राब ख़राब <laughs> ठीक है। तो आवाज़ अगर थोड़ी अजीब आए तो मैनेज कर लेना, ठीक है। मतलब हो गया, यहाँ पे हमारी एडिटिंग हो चुकी है। अब इसे अपने डिवाइस में हम सेव कर सकते हैं एंड अपने फैमिली फ्रेंड्स को ये इनविटेशन भेज सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ से क्वालिटी जितना मैक्सिमम सपोर्ट करता है उतना कर लो, क्योंकि ये सब चीज़ें में कंजूसी नहीं करना चाहिए, राइट। तो जितना सपोर्ट करता है कर लेना, उसके बाद सेव एज अ वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना, ओके। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अपने नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।